हेलो गाइज वेलकम पू प्लस मैंस मैं दिपाक एक बार फिस्टे सब्सक्राइब करता हूँ आपके इपने चैनल प्लस मैनस पे मुझे भी पता है बहुत दिन हो गए कि मैंने वीडियो नहीं डाली तो आज आपके लिए वीडियो लेकर आप हूँ ए स्क्राइब का जो मारा फूच पार्ट बचाओ हुआ है जिसमें आज हम पडेंगे क्वेरी इस पूरिस कुछ पॉरी इस एग्रिगेट फंक्शन उसके बारे में और सब क्वेरी के बारे में इसके बाद जो है हमारा सिर्फ एक टॉपिक बच जाएगा वो है PCL कमांड यानि के ट्रांजिक्शिन कंट्रोल लेंगविज यानि के क्या है उनमें अटोमिसिटी डूरेबिल्टी ऐसे प्रोपरेटी यह सारी चीजे बच जाएगी जिसको हम मैक्सिमम दो क्लासिज में खतम कर देंगे बहुत जल्द उसमें खतम कर देंगे लोकिंग सिस्टम प्रोफेज लोग यह सारी चीजे हम पढ़ेंगे और और SQL हमारा यहां पर हो जाएगा खतम इसके बाद मैं बहुत ही जल्द लेके आँगा आपके लिए डिजिटल इलेक्ट्रोनिक्स की क्लासिज वो भी बहुत लंबा टोपिक है उसके भी अटलिस दस से बारा क्लासिज आरा आप से देंगी बट हमारी सारे टोपिक मौस्टली कवर हो जाएगी तो शुरू करते हम आज की क्लास स्टार्टिंग विद् क्वेरीज एंड सबक्वेरीज तो यह कुछ क्वेरीज है एक टेबल है उसके उपर कुछ क्वेरीज है उससे क्या आउट्पुट निकलेगी कैसे हम लिखते हैं थे असे क्या एक क्वेरी बनानी पड़ेगे क्या सब क्वेरी क्या होती है क्वेरी सामेशरी क्या होती है इस तो यह हमारी एक table employee table है, इसमें क्या-क्या है भी, employee table में हमारको दे रखा है, employee id दे रखा है, employee name दे रखा है, department दे रखा है, कौन से department है, और salary उसके कितनी है, ठीक है, तो पहला जो question में यह put कर रहा है, write a SQL query to display maximum salary from employee table, अब इसका क्या होगा, write a SQL query to display maximum salary from employee table, तो अब इसमें मान लिजिए, हमारे इसके query क्या बनेगी, इसके query होगी, select star from employee, where salary is equal to max, एक query हम ऐसे लिख सकते है, ठीक है, जिसकी maximum salary है, उसका सारा का सारा data उठा के वो दे देगा, अगर ऐसे आपको नहीं लिखने, तो एक हम, एक और तरीके से, हम, same query को हम ऐसे लिख सकते हैं, एक और तरीके से, हम, same query को लिख सकते हैं, select max salary from employee, ठीक है, अब, अब इसमें क्या है, जो यह query जो हम लिखेंगे, जो यह वाली query लिखेंगे, यह वाली जो query हम लिखेंगे, select star from employee where salary is equal to max, तो इससे क्या होगा, जितना जितना data है, जहाँ पर salary maximum है, यानि कि हमारी salary maximum कितनी है, 60,000 हमारी maximum salary है, output हमारी क्या आएगी, हमारी maximum salary है, 60,000, max salary हमारी कितनी है, 60,000, तो हमारा इसका output क्या आएगा, इसका output आएगा, हमारा 2, card, tick, पूरा data उसका उठा के दे देंगे, department में कौन से में काम करता है, management में, और 60,000 उसकी salary है, ठीक है, यह आएगा, और जो यह है, select max salary from employee, इसमें सिर्फ वो salary output करेगा, सिर्फ, सिर्फ salary output करेगा, कि यह maximum salary, जो employable में maximum salary है, वो output कर देगा, उसका पूरा data नहीं निकालेगा, ठीक है, अब बात करते हैं, अभी query की, write a SQL query to display the employee name who is taking max salary, display the employee name who is taking maximum salary, ठीक है, ठीक है, बही है, अब उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम लिखेंगे, select employee name from, sorry, यहाँ पर एक मेंट, हम इसके लिए क्या करेंगे, select employee name from employee where salary is equal to select max salary from employee, ठीक है, अब इससे क्या होगा, जो बंदा maximum salary ले रहा है, इस table में से, जो इस table में से maximum salary आपको जो ले रहा है, जो यह table जो है, आपकी यह table है, इसमें जो maximum salary ले रहा है, उसका आपको नाम पता चल जाएगा, उससे आपका output जो है, वो नाम आपको दे देगा, क्या नाम दे देगा वो आपको नाम दे देगा कार्थिक आपट जो इससे final आएगा वो आएगा कार्थिक खाले ठीक है अब जो मैं इसमें बात बताने चाहरा हूँ एक question था आपका simple query का जो यह बारा question था वो आपका simple query है ठीक है उसने पूछा और यह इसका sub query का question है ठीक है यह सिर्फ मैं बताने की बात कर रहा हूँ ठीक है तो जो query है यह तो आपकी query है simple query होगी sorry यहाँ तक यह तो आपकी simple query होगी और यह जो है ना यह आपकी होगी sub query है अब इसका output यह क्यों है क्योंकि इसने star लगा दिया पूरी की पूरी information निकाल करें दी उसने नाम जो पूछा था उसने यहाँ पर सिरफ क्या पूछा था employee का name display करना है बाई और कुछ चीज़े मुझे नहीं चाहिए तो उसके लिए मैंने यह query लिग दे जिए display employee का name हम display कर रहे है employee name display करें उसके लिए मारी यह query select e name from employee where salary is equal to select max salary from employee ठीक है यह आपकी subquery हो गई यहाँ पर उसको condition दे दी कि भी यह आपको क्या है जो भी condition देनी होती है उसको subquery बोल देते एक तरीके से और जो आपको select करना वो आपकी mean query हो गई तो यह आपको query और subquery का topic हो गई ठीक है चलते हैं अगली slide बे तो write the SQL query to display the second highest salary from employee table तो second highest salary को जो लेता है वो हमें display करना है ठीक है second highest salary क्या होगी टीक है तो simple सी बात अब यह क्या दरना पड़ेगा पहले तो हमें भी a simple query लिगनी पड़ेगी select max salary from employee ठीक है where salary यह जो sign है या यह sign लगा लो यह sign होता है not equal to का ध्यान रखना कई बार paper में आपको sign दे देते हैं sign के ओपर question आ जाता है तो उसमें confusion ना होना यह भी not equal to होता है यह भी not equal to होता है दोनों में से कोई भी दे दे दें तो आप यह मत समझन यह question गलत दे रखा है या options गलत दे रखे हैं ठीक है यह आप बिल्कुल ना समय ना कि question आपको गलत दे रखा है बिल्कुल सही question होगा वो तो इसने बोला कि अब यह जो यहाँ पर है इसने बोला कि select max salary from employer salary not equal to किसके not equal to कि यह जो salary max नहीं है उससे नीचे वाली salary select max salary अब दे select max salary from employee का मतलब क्या है सिरफ इस query का मतलब क्या होगा जो भी maximum salary आपकी टेबल में होगी maximum salary अब क्या थी maximum salary थी हमारी टेबल में 60,000 थी maximum salary भी है 60,000 हमारी maximum salary थी थी, ठीक है अब वो क्या बोल रहा है, select max salary from employee where salary is not equal to select max salary from employee मतलब max salary से equal नहीं होने चीए उससे नीचे जो भी salary हो, वो display करवा दो अब उन्होंने display करवा दी है कि भी है 50,000 और 40,000 salary है यह back end में चल रहा है process, ठीक है अब वो बोल रहा है कि maximum salary के equal नहीं होने चीए बट जो आपने select की है, उसमें से max salary display करवा नहीं हमारे को तो उसमें से max salary कितनी है, हमारे 50,000 है तो यह max salary 50,000 यहां पर display करदेगा यह जो output यहां पर 40,000 मैंने लिखा हुआ है, यह गलत लिखा हुआ है यहां पर 50,000 होगा, confused मत हो जाना बाई, ठीक है अगली query की तरफ चलते है, write a query to display all the department name along with the number of employee working in that तो एक चीज होती है, group by के नाम से, ठीक है group by के नाम से हम बोल देते हैं कि SQL में हम use करते हैं, keyword group by के नाम से तो group by क्या करेगा, जितने भी department है, ठीक है जितने भी department है वो सब को, जितने उन में काम करते हैं, उन सब को group बना दे गए एक group जैसे IT के, IT में 10 बंदे काम करते हैं तो IT, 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 IT उनका group! बना देगा Estoyne d vision, management में 10 बंदे काम करते थे, तो management गए अब एक के बाद एक essay बना देगा, IT का एक बार, management का एक बार, HR का एक बार, ठीक है, ऐसे ऐसे ठीप में भी department है, तो वो हर एक का अलग अलग ग्रूप बना देगा, ठीक है, तो उसके लिए क्या हम query लिखेंगे, उसके लिए करी लिखेंगे, select department, count, star from employee, group by department, अब इसका क्या मतलब हुआ भी, कि उसने भी या किस चीज को group करना है, department को group करना है, तो group by हमने department कर दिया, यहाँ पे पहले तो, खिक है, अब वो बोल रहा है कि भी या, कितने number of employee काम करते हैं, वो भी मेर को बताओ, तो हमने क्या किया, select department, count, हमने जो department में बंदे काम करते हैं, star, जितने भी बंदे काम करते हैं, उन सारे की information, कितने बंदे काम करते हैं, भी या, जितने भी, हर एक department में जितने बंदे काम करते हैं, हर एक का मुझे count करना है, अब माल लीजिए, यहाँ पे एक और बंदा हो, ता चार, जिस यहाँ पर आये टी यह ग्रूप बाई से तो क्या होगा भी हुष्ञ वन दीपक आये टी फिफ्टी थाॉज़ंड और पोर अनाय मैंने ग्रूप बाई का बता रहा हूं अनाया आये की टॉन्टी थाॉज़ंड अब सेकेंड कार्तिक हो गया डिपार्टमेंट के इसाब से वह मैंनेज्मेंट कर रहे है हर एक अलग अलग मनलेब इक ग्रूप बन जाता है आइटी का यह ठीक है यह बात करते हैं कि डिपार्टमेंट का इसे कि अनाया उर होती फोर्थ पे तो यहाँ पर जो है ना हमारा account करेगा कि भीया अनाय IT में दो बंदे काम करते है management में एक बंदा काम कर रहा है HR में एक बंदा काम कर रहा है तो आटट हमारी कुछ इस तरीके से show होगी ठीक है बात समझ में आ रही है ठीक है चलो भी आगले चलते हैं आगे क्या बोल रहा है इन और नोट इन में आपको बता चुका हूँ बढ़ फिर भी एक तरीके से मैं एक और चीज ले रहा हूँ इसमें एक और आपको सुर्ण में अच्छे से आ रहा है तो एक example और ले रहा हूँ यह हमारी employee table है इसको हम employee table बोल देते हैं और यह हमारी project table बोल देते हैं ठीक है ठीक है यह हमारी project table बोल देते हैं ठीक है तो चलते हैं भी आगे यह बोल रहा है कि write a query to find details of employee whose address is इधर डेली और संदिगर और पूने ठीक है भी आगे तो हमें एक query लिखनी है जिस जो employee की एक एक detail निकाल ले जिसका address या तो दिल्डी हो या चंदिगर हो या पूने हो तो हम क्या लिखेंगे select star form employee हम क्या लिखेंगे भई हम लिखेंगे select star form table name table name हमारी क्या है employee whose address address is whose address in okay okay एक मेंट ठीक है एक मेंट whose address in address in डेली चंदिगर पूने ठीक है अब इससे क्या होगा हर एक बंदे को देखेगा कि वो दिली में है चंदिगर में रहता है या पूने में रहता है ठीक है तो उससे क्या हमारे output आजएगा हमारा एक ऐसे output करके आजएगा सबस्तis में यह दो हमारा इनक होगया अब करिस्तisえば में वो ठीक है not in का जो हम example लेंगे not in का जो हम example लेंगे वो भी कुछ ऐसा ही लेंगे तो not in के example लेंगे तो उसकी query क्या होगी same चीज है हमार को write a query to find details of employee whose address is not in Delhi, Chandigarh और Pune, जो Delhi, Chandigarh और Pune में नहीं रहता उसके लिए हमें एक query लिखने है तो उसके लिए हमारी क्या query होगी select star from employee, whose address not in का का पर नहीं होना चीए Delhi में नहीं होना चीए, Chandigarh में नहीं होना चीए Chandigarh में नहीं होना चीए और Pune में नहीं होना चीए तो इससे हमारे को क्या output मिलेगी इससे हमारे को output मिलेगी भीया जो डेली चंदिगट और पूने नहीं है उसके लावा सभी को आने तो भीया डेली चंदिगट और पूने में हमारे था दीपक था कार्तिक था अधित्य था और अनाया थी यानि के हमारे को जो बैंगलोर का address है को हमें चीए Delhi, चंदिगड, मनलब उपर वारीटिस टेबल के इसाब से हमारे सिर्फ बैंगलोर में जो है वो वाला बंदा चाहिए, अगर यहां पे बैंगलोर के और दो-तिन और आउट्पुट होते जो दो तिन और इंपुट होती इस टेबल में तो बैंगलोर मतलब सिरफ डैली चल दीगड़ और पूने को चोड़ गया सारे की सारी वो शो कर देता तो हमारे को क्या हमने स्टार रगाया था तो सारे की सारी इंफरमेशन शो कर देगा तो आपको यह सारी चीज़े समझ में आ रही हो चलते हैं अगले स्लाइड की तरफ तो यह बोल रहा है कि एसा ऐसा क्वेरी लिखे जो कि किसी ना किसी प्रोजेक्ट पर काम कर रहा हूं सभी का एंप्लोई हम एंप्लोई हम एंप्लोई का नाम हम निकाल दें ठीक है यह आपकी जो है फोरन की और वह वाली चीज है वो सब आपका प्राइमरी की यहां पर प्राइमरी की है यहां पर फोरन की हो जाएगी इसमें एंप्लोई आइड यहां पर प्रोजेक्ट आइडी ठीक है यहां प्रोजेक्ट ने जो भी है जैसा भी है प्रोजेक्ट आइड employee name, from employee, employee में से employee name निकालना है, जिसकी ID, where ID in, select eID from project, यानि कि जिसकी ID जो है, वो project में है, किसने किसी project में distinct, अगर नहीं लगाएंगे, तो भी कोई दिक्कत में होगी, distinct का मतलब, कि एक आदमी अगर दो projects पे काम कर रहा हो, तो वो दो जगे ना दिखाए उसको, कहीं, जैसे मा marketing में भी काम करता है, ठीक है, तो यह ऐसे ना output देदे, दीपक, दीपक, और नमीन, और अधित्य, और अनाया, ऐसे ना, district में इसलिए लगा है, कि भाया, एक आदमी का नाम आगया उस project में, तो सिरफ एक ही बार आएगा, दीपक, नमीन, अधित्य, और अनाया, ठीक है, तो distinct EID from project, तो यह हमारी, यह जो है, इससे हमारा, वो नेम, इनेम, जो भी project, किसने किसी project पे काम कर रहे है, वो आपको output दे देगा, यानि कि दीपक किस पे, दीपक, यह देखेगा कि भीया, जो पहला है, EID पहली है, वो है, EID पहली है, वो किसी project पे काम कर रहे है, हाद यह ID क है प्रोजेक्ट पे काम कर रहा है लोकेशन उसकी बैंगलोर है लोकेशन से मैं फरक नहीं पड़ता जो उसने क्वेरी बोली थी फिर वो देखे के प्रजेक्ट पर काम कर रही है तो वो दीपक नवीन अधित्य और अनाया इन उसने नेम पूछे दे एंपलए के नेम तो सारे के सारे नेम आपको डिस्प्ले कर देगा हमारी फाइनल आउट्पुट हमारी यह होएगी ठीक है होपसो आपको समझ में आ रहा हूँ चलते हैं अगली स्लाइड की तरफ exist not exist same मैंने टेबल ली है जो पीछे यूज की थी तो यह एक correlated nested query में यूज होता है यह सिरफ जैसे की in और not in का तो मैं आपको बताई चुका हूँ क्या काम करता है यह सिरफ यह return करता है कि true या false ठीक है exist not exist returns करता है true या false अब true या false output में नहीं दे अगर exist करता है हां अगर exist करता है तो ठीक है यह ले लो ठीक है तो इससे एक example है पांट the detail of employee who is working on at least one project तो उसकी जो query हमने आपर लिख रख किया भी है select star from employee where eid exists select eid from project where employee id is equal to project id ठीक है हमने सारक यह जो query लिखी कि select star from employee वो सारे के सारे employee को select कर लेगा जहां पर eid जो exist करते है किसके यह हमारी swap query होगी eid project की where employee id is equal to project eid employee की जो eid है employee की जो eid है वो project eid में exist करती है या नहीं है वो इस चीज में check करेगा कि हां भई employee की जो eid वे एक number की employee id है और प्रोजेक्ट में employee id एक number है हां true तो true करेगा तो उसकी सारी की सारी information निकाल देगा अब वो देखेगा second है employee id project वाली में नहीं है तो छोड़ देगा उसको third है है भाई उसको ले लेगा सारी की सारी information true fourth भी true फिर fifth को check करेगा true तो वो सारी की सारी information निकाल देगा यह हमारी project table है और उपर वाली हमारी employee table है इतना आपको पता ही होगा यह सारी बाते में आपको समझा चुका हूं ठीक है यह हमारी final output होगी कुछ hard and fast rule नहीं था अब same not exist का होता तो वो ही same सारी चीज़ लिखके यह सारी चीज़े लिखके यहां पर employee id not exist के यहां पर not exist यहां पर not exist तो वहां पर जो भी इसमें नहीं है table में इन के अलाव जितने भी detail होती वो सारी वहां पर display कर देता ठीक है आप चलते है aggregate function की तरफ तो aggregate function से आपसे question बहुत स पूछ सकता है कि इन में से कौन सा aggregate function नहीं है ठीक है आपको चार option देदेगा चार option देदेगा अब कैसे question बन सकते है चार option देदेगा max, min, sum, count ठीक है यह आपको चार option देदिए अब यह बोल देगा only one, only two, both, one and two, या all of the above थे सारे यह ऐसे option देदेगा ठीक है तो हमारा correct answer क्या होगा all of the above ठीक है तो हमारा पाँच एग्रिगेट फंक्शन होते हैं, कौन कोज होते हैं, max, minimum, count, average, sum, ठीक है, max, minimum, count, average, sum, पाँच हमारे एग्रिगेट फंक्शन होते हैं, aggregate function होते हैं कौन-कौन जो होते हैं max, min, count, sum और average ठीक है यह हमारी path क्या होते हैं भईया aggregate function होते है अब हमने एक example ले लिया table है यह हमारी table मना रखी है ठीक है अब इस table के अदार पर हम कुछ queries ले गए हैं find the maximum salary तो maximum salary find करने के लिए में क्या है रखे है, EMPs का नाम है table का नाम हमने भईया क्या करा find the maximum salary तो हमने सीधा-सीधा बात करी भईया select max salary from employee तो output मारा क्या आगया maximum salary में employee की maximum salary कितनी है 50,000 दे रखी है तो भईया output मारा 50,000 आगया ठीक है अब वो बोल रहा है कि भईया select count star from employee select count star from employee अब ये क्या करेगा ये जो query उजने ले रखे select count star from employee ये क्या करेगा ये करेगा कि भईया जितनी भी total number of tuples है table में वो सारे के सारे count करतेगा इस दिद्वा देगा it will show total number of tables in the table ये मैंने लिख भी रखा यहाँ पे ये चीज क्या करेगा इस पे भी question आते है tuples tuples क्या होती है रोज होती है वो आपको चार option देदेगा अब select distinct अब ये कहिए है अब एक ये है ये query क्या करेगा select distinct count salary from employee अब इसमें देखे distinct count salary from employee distinct count salary from employee ओके ओके इक बो तीन चार पांच ठीक है बईया यहाँ पे मेरे से थोड़ी सी गलती होगी यहाँ पे 30,000 इसकी भी ले लो ठीक है 30,000 अब ने इसमें ले ली तो select distinct count salary यानि के अगर यहाँ पे 30,000 30,000 आ रखी है ठीक है 30,000 30,000 आ रखी है तो यहाँ पे जो है वो इसको सिरफ एक लेगा इन में से सिरफ एक को consider करेगा क्योंकि उसने distinct लगा रखा है तो कितनी है distinct salary एक, दो, तीन और चार, चार distinct salary है null को नहीं लेगा क्योंकि null में उसने कुछ डाला ही नहीं है, null को वो कभी भी value में consider नहीं करता ठीक है भाई अगर वहाँ पे अगर वहाँ पे उसको आपको लेना है, यहाँ पर 40,000 लेना है तो यहाँ पे जो हमारा output का जो answer है न, यह जो 4 लिख रखा यह 4 नहीं होगा, यहाँ पर output में answer आया 5, select some salary from employee अब यह some salary from employee क्या करेगा, कि भीया जितनी भी salaries है न, जितनी भी salaries है 10, 20, 30, 40, 50 इन सभी को वो sum कर देगा 10, 20 30 40 और 50, तो कितना sum हो गया भीया, 30 60, 40 60 और 40, 100 और 50 500, तो 1,500 1000 salary हो गई, 150 K salary हो गई भीया, ठीक है 150 K salary हो गई अब अगर वो यहाँ पर distinct लिख देता तो भी यही रहता क्योंकि distinct में कुछ फरक नहीं पड़ता अब select average salary from employee average salary from employee अब वो average निकालनी है उसी का डेड़ सो कितने number of employees है उससे divide करतेगा मुनलब count average salary में क्या होता है number sorry, sum salary average salary का जो formula होता है average का यहर आपको formula आता ही होगा तो sum बटे count कितने number है उसमें बंदे ठीक है sum बटे count या निकिए total number sum upon number of terms number of terms यह होता है तो उससे आपका पूरा average निकल जाएगा वो पूरा find करतेगा तो यह थी आज की class जो कि बहुत दिनों बाद आपकी class को आज मैं लेके आया हूँ आपके सामने और बहुत जल्द ही मैं आपके लिए नहीं class लेके आपके आपके दो class बच्ची होई है इसमें मेरे ख्याल से तो class में maximum आपका सारा का सारा कवर हो जाएगा होप सो कि एक थोड़ी से लंबी extend करके मैं एकी class में सारा खकम कर दू चीजे पर आपका जो DBMS का topic है वो जल्द खतम होने वाला है ध्यान रखिए अपना और अपने परिवार का पढ़ते रहिए और जिसने like सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज भिया कर दीजे ऐसे हसते रहिए मुस्क्रात रहिए फिर मिलेंगा अगली class में एक नए topic के साथ तिल देन टेक केर बबाई सी यू ने नेक्स क्लास